सन 1989 बारा जुलाई केंद्रे बक्री अनुसंदान संग्स्तान यानि के सेयारजी का जनम हुआ बक्री पालन को सही से समझने और किसानों को बक्री पालन के उपर प्रसिक्षन देने के लिए ये संग्स्तान हमारे भारज सरकार ने सुरू किया था सन 1989 को और तब से लेकर के अभी तक ये संग्स्तान इसी के उपर रिसेच और काम कर रहे है केंद्रे बक्री अनुसंदान संग्स्तान में जो नसल है सबसे ज़्यादा ओ है बरबरी नसल और आज हम लोग इसी बरबरी नसल के बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे तो दोस्तों सबसे पहले जो बरबरी नसल है ये भारत की नहीं है ये अफरीका की नसल है बरबरा नाम का एक सहर है वहां की जो नसल है बरबरी ओ कहीं बरसो पहले जो बैपसाइक उद्देश से इसको भारत में लाए गया था और तब से लेकर के अभी तक ये नसल उत्तरपदेश पंजाब और कुछ हर्याना में पाया जाता है इनमें जो उत्तरपदेश में पाया जाता है जो इटावा और मतुरा में यहां के बरबरी को बकरी पालन में सबसे अधिक सपलता पुरबक नसल माना जाता है बर्बरी बकरिया जो है 13 से 14 मेने में बच्चा दे देती है और हर 6 मेने में बच्चा देती है यानि कि साल में 2 बार बच्चा देने के 21 दिन से 1 मेने के अंदर वो पूर्ण घरवधारन कर लेती है और यह नसल जो है मांस और दूद दोनों के लिए पालन किया जाता है दो से तीन लिटर तक दूद दिन की समता इनमें होती है और बहुती अच्छी नसल है यह इसको आप चराई यानि के ग्रेजिंग पे भी कर सकते है और स्टॉल फीडिंग पे भी इसका बहुती अच्छा रेजल्ट है अगर आप कभी केंद्रिय बक्रियानु संधान संगस्तान में आते है तो महाँ पे आपको इस्टॉल फीडिंग वाला मॉडल और चराई वाला यानि के ग्रेजिंग वाला मॉडल देखने को मिल जाएगा बरबरी जो नसल है तो हाल फिलाल में इतना ज़्यादा डिमांडिंग नसल है कि इनका जो कीमत है बक्री खरीदने और बेचने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आ रहे है क्योंकि जिसके पास ये नसल है प्योर नसल है वो एक बक्री का 20 से 25 जार डिमांड करता है किसान और ऐसा बक्री अगर हम खरीद के नएने किसानों के लिए ले जाते है तो वो किसान को वो बक्री हमसे खरीदने में थोड़ा परेशानी होती है इसलिए ये जंगल आप लोगे के लिए हम लोगे ने आज वीडियो के मादधम से आप लोगे के पास पहुंचाया है जिस किसी भाई को बरबरी नसल चाहिए आप इन किसानों से संपर्क कर सकते है उत्तरबदेश इटावा आ सकते है और आपको अगर अच्छी नसल की अच्छी नसल की बरबरी बक्री चाहिए तो आप इन से संपर्क कर सकते है और अच्छी नसल की बकरी अगर आपको पस्ष मंगाल में चाहिए तो आप हमसे भी संपर्ख कर सकते हैं हमारे फार्म पे आ सकते है पस्ष मंगाल पस्षी मननापूर जिला की मननापूर सहर में मिननापूर रेलवे स्टेशन से 5 किलोमेटर की दूरी पे हमारा फार्म है और डेस्क्रिप्शन पे पूरा डिटेल्स दिया हुआ है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं धन्यवाद